दुनिया का सबसे बड़ा बाँध जिसे बनने में 18 साल का समय लग गया। ये बाँध इतना बड़ा है कि इसकी वजह से धरती के घूमने की स्पीड तक कम हो गई है, जिसके चलते अब दिन बड़ा होने लगा है। इस बाँध से इतनी बिजली पैदा हो रही है जिससे कई देशों को रोशन किया जा सकता है। दुनिया के इस विशालकाय बाँध को बनाने में करीब ढाई लाख करोड़ रुपए से भी अधिक लागत आई है। हम जिस बाँध की बात कर रहे हैं, उसका नाम थ्री गॉर्जेस डैम है। ये बाँध चीन ने बनाया है। दो दशमलव तीन किलोमीटर लंबा और 115 मीटर चौड़ा है, जबकि ऊंचाई एक सौ पचासी मीटर है। यह एक पन बिजली बाँध है। दुनिया का सबसे बड़ा ये बाँध चीन के हुबेई प्रांत में यांगजी नदी पर बना हुआ है, जिसे दुनिया की तीसरी सबसे लंबी नदी माना जाता है, जिसकी लंबाई 6000 किलोमीटर से अधिक है। विशालकाय बाँध को बनाने का काम साल उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू हुआ था। 18 साल बाद बाँध साल 2012 में बनकर तैयार हुआ। इसे बनाने में ढाई लाख करोड़ रुपए से अधिक लागत आई। डैम को बनाने में करीब चार लाख तिरसठ हजार टन स्टील का इस्तेमाल हुआ है। यह स्टील इतनी ज्यादा है कि इससे कई एफिल टावर खड़े किए जा सकते हैं। चीन का यह डैम अमेरिका के महान हूवर डैम से 11 गुना अधिक बिजली पैदा कर सकता है। एक अनुमान के मुताबिक इसमें 22,400 मेगावाट ऊर्जा उत्पन्न करने की क्षमता है। यह बाँध इतनी ज्यादा बिजली पैदा करता है कि इससे छह से सात छोटे देशों को आराम से रोशन किया जा सकता है। इस डैम के जलाशय में इतना पानी इकट्ठा किया गया है कि इससे पृथ्वी का जड़त्वाघूर्ण प्रभावित हो गया है। इसकी वजह से पृथ्वी के घूमने की गति कुछ धीमी पड़ गई है। पृथ्वी के घूमने की गति धीमी होने से एक दिन का समय 0.06 माइक्रोसेकेंड बढ़ गया है। इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि इस बाँध के बनने की वजह से उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव भी अपनी अपनी जगह से दो दो सेंटीमीटर खिसक गए हैं, जबकि अन्य ध्रुवों पर पृथ्वी थोड़ी सी चपटी भी हो गई है। इस डैम से हुए नुकसान को देखकर वैज्ञानिक भी हैरान हैं। इस विशाल डैम से जहाँ चीन को फायदा हो रहा है तो वहीं कुछ नुकसान भी हैं। इसके बनने से आसपास के क्षेत्र में भूस्खलन और भूकंप का खतरा बढ़ गया है। इसके अलावा 300 से ज्यादा मछली की प्रजातियाँ और कई जीव जंतुओं का इस बाँध के बन जाने से आवागमन बाधित हो गया है। विशाल जलाशय का पानी भरने से कई जंगल, खेती वाली जमीन, मिट्टी के मैदान पानी में डूब गए हैं। इस डैम के बनने के बाद करीब 14 लाख लोगों को अपने घर को छोड़कर दूसरी जगह जाना पड़ा है। वहीं क्या आपको पता है दुनिया का सबसे लंबा बाँध भारत में मौजूद है? ओडिशा में महानदी पर बना हीराकुंड बाँध दुनिया का सबसे लंबा बाँध है। 13 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इस डैम का उद्घाटन किया था। यह मिट्टी के कंक्रीट और पत्थर की एक समग्र संरचना है। हीराकुंड जलाशय की लंबाई 55 किलोमीटर है। भारत की आजादी के बाद यह पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है।